हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी भरवे करेले की ऐसी रेसिपी जो बिना कड़वाहट के बनेगी और इसे बड़े हों या बच्चे बहुत ही मज़े से खाएंगे। तो इनको बनाने के लिए हमने यहाँ पे बड़े साइज़ के करेले लिए हैं और इस तरीके से आप एक एक स्टेप फॉलो करेंगे तो आपके करेले बिल्कुल भी नहीं कड़वे बनेंगे। करेले को बढ़िया से धुल लिया है, अब इनके आगे पीछे का पार्ट कट कर दिया है और इस तरीके से करेले को छील लेंगे। इसमें हमें कोई भी चीज़ फेंकनी नहीं है और बीज से इसमें एक कट लगा देंगे। जो अंदर के बीज होंगे इनको हम निकाल लेंगे कुछ इस तरीके से। एक एक चीज़ों को फॉलो करिएगा, बिल्कुल भी करेले कड़वे नहीं होंगे। असल में आपको ये भी नहीं लगेगा कि करेले कड़वे भी होते हैं। तो इस तरीके से जो इनके बीज हैं उनको भी निकाल लेंगे और जो छिलके हैं उनको भी निकाल लेंगे। इनमें से दोनों चीज़ को फेंकना बिल्कुल भी नहीं है और कैसे यूज़ करना है ये हम आगे बताएंगे। करेले को अच्छे से छील लेंगे, फिर एक बड़ा बर्तन लेंगे, एक चम्मच पानी डालेंगे और करेले छीलते जाएंगे और इस पानी में डालते जाएंगे। ये स्टेप जितनी मैं आपको स्टेप बता रही हूँ वो सारी चीज़ें फॉलो करिएगा। और सारे करेले हमने डाल दिए हैं। अब इनको एक से एक बार अच्छे से रगड़ रगड़ कर इस नमक वाले पानी से इन करेलों को रगड़ देंगे और इसी पानी में छोड़ देंगे। जब तक हमें इनको स्टीम नहीं करना है तब तक ऐसे ही छोड़ देंगे। और जो बीजे और छिलके निकाले हैं इनको हमें फेंकना नहीं है, ये मैं पहले ही बता चुकी हूँ। अब एक कढ़ाई में पानी गर्म करेंगे। पानी बढ़िया गर्म हो जाए तब इसमें डालेंगे नमक। नमक अपने टेस्ट से डालिएगा, अभी वैसे टेस्ट से कोई मतलब नहीं, एक चम्मच नमक डाल देंगे इसमें। और जो छिलके और बीजे थे वो हम इस पानी में डाल देंगे। छिलके बीज और छिलकों को हमने पानी में डाल दिया है। अब इसके ऊपर रखेंगे एक दूध वाली जाली और इसके ऊपर रखेंगे करेले। तो इससे क्या होगा, करेले हमारे ओवर कुक नहीं होंगे, इससे एकदम करेले हमारे बढ़िया बनेंगे। और अच्छे से स्टीम देना है, करेले को हमें उबालना नहीं है। लिड लगा देंगे और इसे पाँच मिनट के लिए हमने अच्छे से स्टीम दे दिया है। तो करेले भी उबल गए और साथ में जो छिक्कल है और जो बीज हैं वो भी बढ़िया से उबल गए। अब इन करेले की बिल्कुल भी कड़वाहट नहीं आएगी। तो हमने चाकू से चेक कर लिया है, करेले बढ़िया से पक गए हैं। तो सारे करेले को निकाल लेंगे और जब तक करेले बढ़िया से ठंडे होंगे तब तक हम इनकी स्टफिंग बना लेंगे। तो इस तरीके से करेले निकालेंगे और इनके बीज और जो छिलके हमने उबाले थे वो भी एक प्लेट में निकालेंगे और इनको ठंडा कर लेंगे। ये वाली प्रोसेस आपको ज़रूर से करना है, एकदम करेले बहुत ही ज़बरदस्त बनकर तैयार होंगे। अब हमने सेम वही कढ़ाई ली है, इसमें दो चम्मच तेल गरम किया है।
इसमें एक चम्मच सौंफ का तड़का दिया है और साथ में आधा चम्मच ज़ीरा डाला है। जीरा ऑप्शनल है, पर सौंफ को ज़रूर से यूज़ करिएगा। अब यहाँ पे डालेंगे प्याज। तो प्याज आपको कितना लेना है, लगभग जितने आपके करेले हों उतने ही प्याज इसमें इस्तेमाल करें। प्याज को हमने बढ़िया से मिक्स कर देना है और इसे भुनने के लिए छोड़ देंगे। जब तक प्याज भुनेगा तब तक हम और सारी तैयारियाँ कर लेंगे। तो यहाँ पे प्याज हमारा बढ़िया से भुन रहा है। अब हमें लेना है मिक्सी जार और ये जो छिलके हैं ये ठंडे हो गए हैं, इनको डालेंगे मिक्सी जार में। साथ में डालेंगे कच्चा आम और इसे डालकर ग्राइंड कर लेंगे। अब इधर प्याज भुन चुका है आधा, तब इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और साथ में यूज़ करेंगे अमचूर पाउडर। अगर कच्चा आम है तो वो डाल दीजिएगा, वरना आप अमचूर पाउडर से भी इन करेलों को बना लीजिएगा। अब यहाँ पे डालेंगे दो चम्मच चीनी और डालकर चीनी सभी मसालों को एक बार अच्छे से मिला देंगे बढ़िया से प्याज में। अब जो हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, तो यहाँ पे हमने एक चम्मच नमक यूज़ किया है। अब जो हमने पीस कर रखे थे छिलके और बीज को वो डाल देंगे और मसाले हमें अच्छे से भूनने हैं। मसाले जब आधे पे हो जाएं, अच्छे से भुन जाएं, तब इसमें डालेंगे दो चम्मच बेसन और बेसन डालकर फिर से हमें मसाले को दो से तीन मिनट अच्छे से भूनना है। गैस की फ्लेम को लो रखिएगा ताकि मसाले जले नहीं और मसाले अच्छे से भुन गए हैं, खुशबू भी बहुत ही ज़बरदस्त आ रही है। तो इनको निकाल लेंगे एक बर्तन में और जब ये स्टफिंग इसकी ठंडी हो जाए, हल्की सी ऐसी हो जाए कि हाथ से छू सके, तब हम इन करेलों को स्टफ़ करेंगे, यानी कि करेलों को भरेंगे। मसाला खूब बढ़िया से भरिएगा करेले में। करेले में जितना बढ़िया से मसाला भरता है करेले उतने ही खाने में टेस्टी लगते हैं। तो इस तरीके से हमने सारे करेले भर लिए हैं। अब हमने सेम वही कढ़ाई फिर से यूज़ की है। आप चाहे तो लोहे की कढ़ाई में भी बना सकते हैं, बहुत बढ़िया करेले बनते हैं। अब यहाँ पे हमने लिया है सरसों का तेल और इसमें जो हमने स्टफ़ करके करेले रखे थे वो सारे हम डाल देंगे इस कढ़ाई में और इन्हें ना हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से भूनना है। तब तक भूनना है जब तक ये करेले हैं ये अच्छे से लाल लाल ना हो जाएं। और इस तरीके से इनको पैचुला से उलट पलट करते हुए भूनिएगा ताकि करेले हमारे अच्छे से लाल लाल एकदम बढ़िया से भुने। और इन करेलों की जो खुशबू आ रही है क्या पता है, बहुत ही बढ़िया आ रही थी। और ये जो मसाले बचे हैं ना थोड़े से, तो ये भी हम इसी में डाल देंगे बाद में, क्योंकि मसाले भुने हुए हैं ऑलरेडी। और इनको मसालों के साथ फिर से हमें दो से तीन मिनट के लिए इन्हें भूनना है। ये जो करेले बनते हैं भरवा, इनको बनाने में ज़रूर थोड़ा सा समय लगता है, पर इनका स्वाद इतना टेस्टी होता है कि ये करेले मेरे घर में बड़े से लेकर बच्चे भी खा लेते हैं और उनको पता नहीं चलता कि वो करेले खा रहे हैं। और इस तरीके से अलट-पलट करते हुए हमें पाँच से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पे अच्छे से भून लेना है।
और ये हमारे बहुत ही टेस्टी बिना कड़वाहट के एकदम मसालेदार चटपटे करेले बनकर तैयार हैं। अगर आपको भी ये वीडियो अच्छा लगे कुछ भी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और एक बार।